हाई आज के इस वीडियो में सिखेंगे हिक बीजन का सेट अप कैसे करते हैं IP कैमरा और NBR का तो यहाँ पे IP कैमरे हमारे इंस्टॉल हो चुके है साइट पे और PUE भी कनेक्ट हो चुका है पावर आ रही PUE में डिस्पले के लिए मैंने स्क्रीन पे लगा दिया है BGA और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो NBR है on हो चुका है और यहाँ पे आपको option दिख जाएगा language वाला और यहाँ पे तो हमें language चूच करनी है उसके बाद फिर next पे click करना है यह हमारा डिस्पले के लिए है इसको cancel कर देना है उसके बाद फिर यहाँ पे password बनाने का option आ जाएगा तो यहाँ पे हम फटाफट password बना लेंगे strong password बनाएंगे वही password हम confirm करेंगे password का hint डाल देंगे तो दोस्तो अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe कर लिजे साथ में notification वाला बेल जरूर है भाईए यहाँ पे password का hint डाल सकते हैं कोई भी hint डाल देंगे और उसके बाद फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे unlock pattern पे तो यहाँ पे pattern वाला option आजाएगा तो यहाँ पे दो बार draw करना पड़ेगा तो पहली बार ड्रो हो गया है दूसरी बार ड्रो करेंगे तो यहाँ पर हमारा pattern भी बन चुका है उसके बाद हम activate वाले option पे click करेंगे उसके बाद यहाँ पर date time को option आ जाएगा तो यहाँ पर date time हम सही कर ले रहे हैं उसके बाद फिर हम यहाँ पर time जो है time को select कर लेंगे time सही कर लेंगे अपना next पर click करेंगे यहाँ पर IP address है तो हम यहाँ पर DSCP disable करके हम जिस स्रीज में चाहे IP assign कर सकते हैं तो अपने network की हिसाब से हैं किस network में आप connect करेंगे किस company का net लगा हुआ एटल, BSNL, Reliance जो भी लगा होगा उसी हिसाब से आप यहाँ पर IP assign कर देंगे, तो हम यहाँ पर 100 की स्रीज में IP assign करेंगे क्योंकि अमारा यहाँ पर similar router लगेगा और similar router की जो IP है 100 की स्रीज में है यहां पर gateway भी 100 की series में यहां पर assign कर देंगे, उसके बाद फिर हम next पर click करेंगे, यह हमारी hard disk लगी हुई है, इसको select करेंगे 2 terabyte और init पर click कर देंगे, यहां से format हो जाएगा, ok करेंगे यहां पर, 1%, 20%, उसके बाद यह 100% तक जाएगी, और हमारी hard disk है, जिसमें हमारा data save होगा वो format हो जाएगी, तो hardest format हो चुकी है, और यहां पर करेंगे click next पर, तो camera हमारे सारे आ रहे हैं, यहां से भी activate करके add कर सकते हैं, नहीं तो हम next पर click करेंगे, और यह online services हैं, फिर next पर click करेंगे, यहां पर email डाल देंगे, और question के, answer जो है, set कर लेंगे, अगर आप password भूल जाते हैं, तो बहुत आसानी से password को reset कर सकें, तो दोस्तों अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया है, तो चैनल को subscribe जरूर कर लें, तो यहां पर Gmail डाल दिया है, और हमें question के जो answer है, same डाल देंगे, enter करेंगे, यहां पर finish पर click कर लेंगे menu में click करेंगे, right click करके, उसके बाद configuration में जाएंगे, फिर यहां पर आप जाएंगे camera में, camera में जाएंगे, तो नीचे देखेंगे आपको camera सारे दिख रहे हैं, उसके बाद हमें यहां पर सारे camera को select करना है, तो camera हो गए select उसके बाद activate पर click करेंगे और यहाँ पे हम tick पर click कर लेंगे और ok कर देंगे अगर आप tick पर नहीं click करेंगे तो आपको नया password बनाना पड़ेगा और अगर tick पर click कर देंगे तो जो password NBR का हुआ ही password आपके camera का हो जाएगा camera हो गए activate और हम camera को select करके add पर click कर लेंगे और यहाँ पर जो IP है automatic change कर देगा आपने देखा कि IP जो है automatically यह 100 की सीरीज में change हो गई है IP change करने कोई जरूरत नहीं थी क्योंकि same password था और camera यहाँ पर live हो चुके हम main screen पर जाएंगे तो यह हमारे IP camera जो है चालो हो चुके हैं आई होप की वीडियो आपको informative लगा होगा अगर यह वीडियो आपको informative लगा थो चैनल को subscribe जरू करने मिलते हैं next video में